Good morning friends, welcome back to my YouTube channel SHIKSHA COACHING CLASSES। जैसे कि न्यूज़ है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से, जैसे कि आप सभी वेट कर रहे हैं जेई 2016-2018 की वैकेंसी के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको एक न्यूज़ देना चाहूँगा कि जैसा कि दो अभी ये 2016 वैकेंसी को लेकर के धरना प्रदर्शन हुआ। धरना प्रदर्शन में जैसे कि पता चला कि ये तो होने वाला है, साथ ही में इसकी शिकायत कहाँ कहाँ पर हुई है और इसकी परीक्षा जो है कब तक करा ली जाएगी, जैसा कि इसके बारे में मैं आपको कुछ प्रूफ दिखाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करके जाएँ। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि एग्रीकल्चर जेई की तैयारी कराता हूँ, ऑल ओवर इंडिया कहीं भी जेई की तैयारी नहीं कराता है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, तो मैं टेक्निकल का फुल कोर्स कराता हूँ। अगर आप करना चाहते हैं तो मुझसे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अब जो न्यूज़ है प्रूफ के साथ कि 2016-2018 का जेई का एग्जाम कब होगा वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। जैसा कि दोस्तों देख पा रहे होंगे कि ये एक शिकायत पत्र है और शिकायत पत्र भेजा गया था कि वैकेंसी को लेकर के कि सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा में परीक्षा हेतु। तो देखिए ये जो परीक्षा होनी है फ़िलहाल ये अपने इससे कोई इसका मैटर तो नहीं है, पर इससे ये पता चलता है कि जो वैकेंसी है अपनी 2016 और 2018 की, का मतलब 16 की तो होनी होनी है और 18 की भी होनी होनी है। तो जो ई डब्ल्यू एस का मैटर है उसके ऊपर कार्रवाई चल रही है और बहुत ही तेज़ी से चल रही है। जैसा कि इसमें क्या लिखा हुआ है, सेवा में अपर सचिव, अपर मुख्य सचिव कार्मिक अनुभाग उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ, प्रयागराज, दिनांक 23 फरवरी 2021। देखिए विषय क्या है, I G R S U P portal के माध्यम से प्राप्त हुई सुरजीत सिंह निरंजन की शिकायत संदर्भ संख्या दिनांक 18/2 के संबंध में। महोदय, उपयुक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा हेतु शासन विभागों से अध्ययन प्राप्त हुए हैं, विज्ञापन संबंध संबंधी कार्रवाई की जा रही है। यानी कि ये नई वैकेंसियों की बात की जा रही है, यानी जो पुरानी वैकेंसियां हैं वो टाइम पर ही होंगी और ये जो नई वैकेंसियां हैं ये आपकी अप्रैल तक आपको देखने को मिल जाएंगी। अप्रैल के बाद है, मतलब अप्रैल मई जून जुलाई कभी तक, अप्रैल के बाद कभी भी ये इसका नोटिफिकेशन निकालेंगे अध्ययन मिलने के बाद। तो जो पुरानी भर्तियाँ हैं 2016 और 2018 वाली होंगी होंगी उसका ये प्रूफ है। तो 2016-2018 की वैकेंसियाँ जो हैं ये अपने टाइम पर ही होंगी और 2016 की वैकेंसी का जो एग्ज़ाम है मान के चलिए मई तक तो 100% हो ही जाएगा। बाकी 2018 का बताऊं ये भी मई जून तक हो जाना चाहिए। अब बात कर लेता हूं मैं कि भाई एग्रीकल्चर का कोई भी स्टूडेंट है, यूपी का है या उत्तराखंड का है या और कहीं का भी है, और वो एग्रीकल्चर जेई की तैयारी करना चाहता है टेक्निकल में, तो मैं करवाता हूँ, वो मुझसे संपर्क कर सकता है। वीडियो में इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।